अस्सलाम दोस्तों, आज की वीडियो आ रही है कंप्लीट ऑन साइट के ऊपर। ऑन साइट के ऊपर पहले मेरी दो वीडियो मौजूद हैं, पार्ट वन पार्ट टू में, लेकिन ये जो है ये कंप्लीट एक ही उसके अंदर मैंने सारी चीज़ें कवर करने की कोशिश की है। सो आप बताइएगा कैसी लगी है वीडियो। और ऑन साइट काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है website की रैंकिंग के अंदर। सो मैं इंशाल्लाह मैंने कोशिश की है कि जितनी भी चीज़ें कवर कर सकूँ वो मैं कवर करूँ इस वीडियो के अंदर। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो।
सबसे पहला जो फैक्टर है या जो चीज़ हम डिस्कस करेंगे वो है वर्डप्रेस SEO प्लगइन। अच्छा, बहुत सारे ऐसे दूसरे सीएमएस हैं जैसे ब्लॉगर हो गया, मैजेंटो हो गया, पीएचपी के अंदर अगर कस्टम साइट बनी है तो जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो सबका सेम है। वर्डप्रेस हमें हेल्प करता है, ये वर्डप्रेस प्लगइन हमें हेल्प करती है इजी टू सेटअप थिंग्स। ऐसा कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है कि पेड प्लगइन से आपकी रैंकिंग ज़्यादा आ जाएगी, फ्री से कम आ जाएगी। मेरे पास पेड प्लगइन्स भी हैं लेकिन मैं फ्री यूज़ करता हूँ ज़्यादातर। अब मैं भी आपको रिकमेंड मैं करूँगा कि आप इसमें फ्री प्लगइन यूज़ करें। अच्छा, प्लगइन्स के ऊपर से मैं डिटेल के अंदर एक अलहदा वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अभी अगर हम देखें प्लगइन्स के अंदर अगर हम आते हैं, ऐड न्यू में आते हैं, तो हम यहाँ अगर SEO लिखते हैं तो हमारे पास फोर जो हैं तकरीबन फोर फाइव जो है टॉप आती हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास यूज आ गया, ऑल इन वन SEO आ गया, रैंक मैथ आ गया, SEO प्रेस, इसमें से कोई भी कर सकते हैं। SEO प्रेस मेरी बहुत फेवरेट प्लगइन है, ऑल इन वन SEO बड़ी फेवरेट प्लगइन है। ये यूज्ड को मैं इतना लाइक नहीं करता क्योंकि इसके ऑप्शंस कम है। रैंक मैथ आजकल मैं ज़्यादातर यूज़ कर रहा हूँ। सो रैंक मैथ इंस्टॉल कर सकते हैं आप, तो इसके अंदर बकाया डिटेल के अंदर कंपैरिजन मैं कर दूंगा आपको कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं जो उसके अंदर मौजूद हैं और इसके अंदर नहीं है। दूसरी जो मेन चीज़ है हमारी आ जाती है, वो हमारी आ जाती है जो आपका है, जो आप रैंक करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ इंटेक कैलकुलेटर, तो ये आपकी जो है ये टाइटल के अंदर आना चाहिए। टाइटल क्या है हमारा? टाइटल ये है, हमारा टाइटल ये ये आ रहा है, तो हमारा जो टाइटल है इसके अंदर हमारा जो है हमारा कीवर्ड चाहिए लाजमी। ये हेल्प करता है, ट्रिगर करता है जब भी कोई बंदा क्यूरी सर्च करेगा वाटर इनटेक कैलकुलेटर, तो जो भी बेस्ट रिजल्ट होंगे अगेंस्ट वाटर इनटेक कैलकुलेटर के Google इसको शो करेगा। अच्छा, अब आपकी साइट अगर आठवें नंबर पे है या आठवें पेज पे है या दसवें पेज पे, दैट्स मीन कि जो ऊपर वाला कंटेंट है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है आपके कंटेंट से। तो सर ये एक सिंपल सी है, इसको डिटेल के अंदर हम बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हम जो फैक्टर ऑन साइट के डिस्कस कर रहे हैं उसके ऊपर चलते हैं। जो अपना जो दूसरे, अच्छा ये, अच्छा एक और चीज, ये आपका आपका आ गया SEO टाइटल, ठीक है, और ये आपका आ गया पोस्ट टाइटल।
अब ये तो पेज है, अगर हम हम किसी पोस्ट के ऊपर जाते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ से हम यहाँ से कोई पोस्ट ओपन कर लेते हैं। पोस्ट के ऊपर मैं जाता हूँ, ऑल पोस्ट के अंदर जाता हूँ और करता हूँ तो दो चीज़ें आ जाती हैं। अच्छा, ये कोशिश करनी है कि आपका जो एच वन है वो आपका एक ही दफ़ा, लेकिन यस आप जो है अपना आ, ये देखिए ये हमारा पोस्ट टाइटल आ गया और जो हमारा SEO वो ऊपर आ जाएगा अगर आपने लैडर डाला है। नॉर्मली लोग क्या करते हैं, यही टाइटल छोड़ देते हैं, ये ऑटो यहाँ जो है फेच कर लेता है प्लगइन के अंदर। ये डाउन करते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ प्लगइन के अंदर ऑटो फेच कर लेता है अगर आपने टॉप के ऊपर नहीं डाला। फॉर एग्जांपल मैं इसको रिमूव, और ये देखें जो हमारा ऊपर है water intake calculator, daily water intake calculator, ये आ गया। यहाँ से आप डिफरेंट भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको यहाँ से कोई और क्यूरी साइट टाइटल कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ साइट नेम आ गया, जो हमारा साइट नेम है वो आ जाएगा, लेकिन मैंने इसको अपना जो है कस्टम दे दिया है, daily water intake calculator, okay. उसके बाद हमारा जो है नेक्स्ट जो चीज़ है, हमारा जो रिलेटेड कीवर्ड है, जो रेलिवेंट कीवर्ड हैं, वो हमारा एक तो उनके ऊपर कंटेंट होना चाहिए, दूसरा वो हमारा जो है सब हेडिंग जो है हमारी हेज के अंदर होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर मैं वाटर इनटेक कैलकुलेटर को Google करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ राइट के ऊपर प्लगइन्स के अंदर हमें जो है, मैं कीवर्ड सर्फर यूज़ करता हूँ और कीवर्ड एवरीवेयर भी है, जो मर्ज़ी आप इसके अंदर यूज़ कर लें। तो कीवर्ड सर्फर फ्री है, इसके अंदर जो है रिलेटेड कीवर्ड आ जाते हैं। मैंने कीवर्ड ग्रुपिंग के अंदर भी एक वीडियो बनाई थी किस तरीके से आप ग्रुप बना सकते हैं कीवर्ड्स का, वो वीडियो भी मेरे चैनल के ऊपर पड़ी है, अगर आपने नहीं देखी तो वो वीडियो देखें आप, उसके अंदर आप इसको समझ जाएंगे। तो हमारा जो रिलेटेड कीवर्ड है, जो रेलिवेंट कीवर्ड है, वो हमारे जो है एच टू एच थ्री के अंदर आनी चाहिए, जो हमने यहाँ पुट कर दी है। अच्छा, एक और जो बड़ा मेन पॉइंट, आपका पहला 100 वर्ड्स हैं उसके अंदर आपका कीवर्ड आना चाहिए। फॉर एग्जांपल यहाँ हमारे मैंने शुरू के अंदर दे दिया वाटर इनटेक कैलकुलेटर, ये हमने दे दिया। अच्छा, यहाँ बोल्ड और इटैलिक मैं इसको कोई बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता क्योंकि मेरे ख्याल में इतना ज़्यादा बड़ा बहुत बड़ा फैक्टर नहीं है ये रैंकिंग के लिए। बट यस, अगर कोई स्पेसिफिक चीज़ आप दिखाना चाहते हैं कस्टमर को कि कोई किसी चीज़ का रेट है फॉर एग्जांपल और पूरे पेज के अंदर आ रहा है, तो आप उसको बोल्ड कर देंगे, कस्टमर अगर रेट लेनी है, रेट पढ़ने आया तो वहाँ उसके ऊपर सीधा स्ट्रेट अवे उसको नज़र आ जाए, या आप कोई डाउनलोड थिंग्स का बटन है तो उसको थोड़ा आप बोल्ड कर सकते हैं। तो ये जो चीज़ है। अच्छा, उसके बाद हमारा जो इमेज है, उसके बाद हमारा आ जाता है इमेज के अंदर आपका कीवर्ड जो है हमारा आना चाहिए। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ जाता हूँ तो यहाँ अगर देखेंगे तो आप यहाँ हम अपना कीवर्ड डाल सकते हैं। हम्म, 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 इसको हम करते हैं water intake calculator, daily water intake calculator chart में कर अच्छा इसको यहाँ आप अपना जो है करते हैं इधर, बट मैंने अब जो दूसरा कीवर्ड था how much water you should drink, मैंने वो डाला हुआ है, तो इसको मैं यहाँ डाल देता हूँ। Daily water intake calculator by body weight, ठीक है, मैं अपडेट कर देता हूँ। ओके, ये भी हमारा, आ, उसके बाद ये भी हमारी चीज़ हो गई। उसके बाद हमारी जो नेक्स्ट बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है वो है इंटरलिंकिंग। इंटरलिंकिंग यानी हमारा इन डोमेन ही एक पेज से दूसरे पेज को लिंक करना, यानी वो एक तो हेल्प करता है आपको ट्रैफिक ड्राइव करने में, एक पेज से दूसरे पेज website के ऊपर जो भी यूज़र आता है उसको घुमाता है। दूसरा ये हेल्प करता है आपकी जो है यूज़र फ्रेंडली स्ट्रक्चर में, और जो यूज़र फ्रेंडली स्ट्रक्चर है वो हेल्प करेगा आपको Google रैंकिंग के अंदर। इस तरीके से ये चीज़ हेल्प आउट करती है। इंटरलिंकिंग के अंदर एक चीज़ मेन आपने याद रखनी है कि जब भी आपने इंटरलिंक करना है, कोशिश करनी है कि आपने जो आपका स्टेट स्ट्रेट वे आपका कीवर्ड लग रहा है जो पेज को रेलिवेंट, हंड्रेड परसेंट रेलिवेंट और जो कीवर्ड रैंक करना चाहते हैं उससे करें। अच्छा, आप एक दूसरे एक पेज की दूसरे से और दूसरे की तीसरे से और तीसरे की पहले से इस तरीके से भी कर सकते हैं। साइलो स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं, साइलो स्ट्रक्चर के ऊपर भी मेरी वीडियो पड़ी है, आप उसको देख सकते हैं। यहाँ फॉर एग्जांपल अगर हम जाते हैं, अच्छा इसके लिए काफ़ी सारी प्लगइन्स भी हैं, लाइक लिंक फिश पर है, लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करता, मैं रिकमेंड नहीं करता, मैं रिकमेंड करता हूं कि आप मैनुअल जो भी इंटरलिंकिंग है वो करें। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं मैंने किस तरीके से है। मेरा ये एक फॉर एग्जांपल एक पोस्ट है, how much water should I drink daily water litre, और मैंने यहाँ जो है the easiest way to calculate your daily water intake, यानी जो मेरा कीवर्ड है डेली वाटर कैलकुलेटर, तो मैंने उसको जो है लिंक कर दिया और यहाँ से मैंने अपने होम पेज को लिंक कर दिया। इसी तरीके से आप होम पेज से अगर किसी पोस्ट को रैंक करवाना चाहते हैं, ख़ास तौर पर जब लोग सर्विसेज की website करते हैं, बनाते हैं, तो जो भी आपकी सर्विसेज हैं अगर वो आपके होम पेज पे उनका कंटेंट है तो उसको वो सर्विस पेज के सर्विस पेज से लिंक कर दें। ये काफ़ी हेल्पफुल है आपकी रैंकिंग के अंदर। उसके बाद जो नेक्स्ट फैक्टर है वो है आउटबाउंड लिंक, जिसको हम यानी हमारी साइड से, पहले मैंने बताया इंटरलिंक जो हमारी अपनी ही साइड से अपनी साइड को जाएगा, और फिर आउटबाउंड लिंक जो हमारी website से किसी दूसरी website को जाएगा। आउटबाउंड लिंक भी रैंकिंग फैक्टर है और इसको जितना आप अच्छे तरीके से यूटिलाइज करेंगे आपकी रैंकिंग को इतना ही फ़ायदा होगा।
फॉर एग्जांपल आपने अपने कंपेटिटर को भी लिंक दे सकते हैं, लेकिन कभी भी वो उस कीवर्ड पे भी नहीं दे देना जिसके ऊपर आप अपने आप को ही रैंक करना चाह रहे हो। और ख़ास तौर पे जो कंपनीज है, कोई कहीं रेफरेंस आ जाता है तो उसको फिर आपने लिंक कर देना है। जैसे यहाँ जो है, जो एजेंसी है इसको E P A dot gov, इसको मैंने आउटबाउंड लिंक कर दिया। आउटबाउंड लिंक को भी आपने लिमिट में रखना है। हाँ, आप आउटबाउंड लिंक को नो फॉलो कर सकते हैं, जिससे लिंक भी चला जाएगा और आपकी तरफ से लिंक जूस भी नहीं जाएगा। लिंक जूस से मुराद ये है कि इन शॉर्ट वर्ड्स में आपको समझाता हूँ कि आपने रेफर तो कर दिया, उसने कहा कि ये रेफरेंस है, ये रेफर है ये बंदा, लेकिन अपने ही बलबोते पे मेरा कोई लेना देना नहीं है। अगर डू फॉलो करेंगे तो आपका फिर लेना देना भी होगा, आप उसको वॉच कर रहे हैं। सो, ये भी आ, आ, आपको करना पड़ेगा, आउटबाउंड लिंक देने पड़ेंगे। कोशिश करें कि डिफरेंट website को दें। हमारे यहाँ यहाँ एक कॉन्सेप्ट है कि सारे विकीपीडिया को ही दे देनी है, नहीं ऐसा नहीं है। कोशिश करें कि जो कोई भी रेलिवेंट साइट या रिलेटेड साइट मिलती है तो उसको आप अपना जो है लिंक दे सकते हैं। अच्छा, इसके बाद जो नेक्स्ट है वो ऑन साइट की अगर हम बात करें, ये मैं ऑन पेज की बताता हूँ। ऑन ऑन साइट के अंदर जो आपका है, आपकी जो एसएसएल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी website की स्पीड। तो पहले हम एसएसएल को डिस्कस कर लेते हैं। नॉर्मली एसएसएल जो है आपकी website के ऊपर आपकी होस्टिंग आपको फ्री प्रोवाइड करती है। आप सिंपल एक काम करना है, आपने आपने यहाँ ग्रीन एसएसएल लिखना है और ये प्लगइन आपने इंस्टॉल कर लेनी है। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपका अगर कोई कंटेंट जो एचटीटीपी के साथ है वो एचटीटीपीएस के साथ ऑटोमेटिक चला जाएगा। सेकंड जो चीज़ है, आप क्लाउड फ्लेयर लगा सकते हैं। क्लाउड फ्लेयर की वीडियो मौजूद है ऑलरेडी हम मेरे चैनल के ऊपर कि किस तरीके से क्लाउड फ्लेयर लगाना है। क्लिक फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट, इसकी वीडियो में भी आपने एसएसएल को एक्टिवेट करना है तो आप इसको देखते हैं। अभी मैं ग्रीन, क्योंकि मेरा ऑलरेडी एसएसएल मौजूद है, तो अभी आप ये देखें वो कहता है कि एक्टिवेट है और गो टू डैशबोर्ड, ओके ठीक हो गया। ये छोटी छोटी चीज़ें दिखा रहा है, इसका हमें कुछ लेना देना नहीं है। ओके, अब आ गई है website की स्पीड। अच्छा, website की स्पीड अगर मैं साइट किट के अंदर जाता हूँ, मैं डैशबोर्ड के अंदर जाता हूँ, ओके, और यहाँ हमारे पास आ जाती है स्पीड। अच्छा, दूसरा हम जी टी मैट्रिक्स ओपन कर लेते हैं। जी टी मैट्रिक्स ये भी सिंपल स्पीड टेस्टिंग टूल है, तो हम दोनों को एनालाइज कर लेते हैं।
अच्छा, अब ये मुझे कहता है कि 2.1 है, गुड है एंड गुड है, और जी टोटल ब्लॉकिंग टाइम है जो इसको इम्प्रूव करना है। हाउ टू इम्प्रूव के ऊपर क्लिक करते हैं तो हमें कहता है जी जो इमेज साइज़ है उसको करें, रिड्यूस अनयूज जावा स्क्रिप्ट है इसको कर रहे हैं और ये ब्ला ब्ला। तो ये सिंपल हमारा किसी न किसी प्लगइन से हो जाएगा। हम देखते हैं, पहले हम ज़रा जी टी मैट्रिक्स पे भी देख लें क्या हमारी सजेशन है। अगर मैं जी टी मैट्रिक्स के ऊपर जाऊं तो वो बताता है कि 96 परफॉर्मेंस है, 91 स्ट्रक्चर है और जो आपका है स्पीड है वो 1.1 सेटिंग सेकंड है। कि मेरे हिसाब से तो ठीक है, इससे ज़्यादा क्या हो। सो बट वाइटल भी हमारे पास ठीक आ रहे हैं और जी टी मैट्रिक्स ग्रेड भी हमारे पास ठीक है हमारे पास, बट फिर भी हम इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं। कोई प्लगइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, लेट्स सी अगर उसे
सिंपल मेथड मैं यूज़ करता हूँ, जो भी प्रॉब्लम आए, कोई भी चीज़ आए। फॉर एग्जांपल मुझे वेब वाइटल्स का एरर रिमूव करना है तो मैं वेब वाइटल लिखूंगा तो ये वर्डप्रेस मुझे वो वाली प्लगइन दिखा देगा जिनके अंदर वेब वाइटल्स का जिक्र है। कैशे की प्लगइन मैं यूज़ नहीं करता अपनी साइट के ऊपर, क्यों नहीं करता उसके ऊपर भी डिटेल वीडियो मेरी मौजूद है, अगर आपने नहीं देखी तो उसको सर्च कर लें कि कैशे की प्लगइन क्यों नहीं मैं यूज़ करता। अगर आपने करनी है, आपको समझ आती है तो आप कर लें। मैं चाहता हूँ कि मैं उसी तरीके से अपनी साइट को ऑप्टिमाइज़ करूँ। अच्छा, नीचे आते हैं, इसके अंदर से हम कोई भी दो प्लगइन इंस्टॉल कर लेते हैं। की हैं remove unused C S S, optimize G S N, core vital and page speed booster, इनको एक्टिवेट कर देते हैं। ये हमारी अभी फ़िलहाल मैंने दो ये किए हैं, उसके इसको टेस्ट करते हैं, उसके बाद हम दोबारा चलते हैं। साइट किट के अंदर आता हूँ, दोबारा डैशबोर्ड के अंदर आता हूँ मैं, और डैशबोर्ड के अंदर आने के बाद स्पीड के अंदर आता हूँ। लेट्स सी कि किस तरीके से ये विजिटर एक्सपीरियंस दिखाता है। ये जी 1.80 गुड, लाइक इसने मुझे दिखा दिया है कि हर चीज़ ठीक है, लेकिन मैं वैसे भी पहले भी गुड था और अब भी चले तसल्ली हो गई है। हाँ, आप ये सर्विस वेब वाइटल्स वाली आजकल बड़ी फेमस है, आप ये दे सकते हैं, फाइवर के ऊपर भी सेल कर सकते हैं। सिंपल आप, वैसे मेरी इसके ऊपर एक, इसके ऊपर भी वीडियो मौजूद है मेरी, उसके ऊपर किस तरीके से आपने ऑप्टिमाइज़ करनी है वर्डप्रेस की स्पीड, फाइवर की वीडियोस के अंदर कैसे आप सेल कर सकते हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं। और लेस ये आपने हमने दो प्लगइन्स किए हैं सिंपल, और रिज़ल्ट आपके सामने है।
इसके बाद हमारा जो और फैक्टर अगर हमें डिस्कस करें तो आपकी जो कीवर्ड की इंटेंट है वो काफ़ी जो है इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। कीवर्ड की इंटेंट क्या है कि लाइक इस क्यूरी के अगेंस्ट यूज़र सर्च क्या करना चाह रहा है। और <clears throat> फॉर एग्जांपल मेरा जो कीवर्ड है वो है water intake calculator. That's mean कि यूज़र एक कैलकुलेटर सर्च करना चाह रहा है जो वाटर इनटेक को कैलकुलेट करके उसको दे। तो हमारी जो website होगी, हमारा जो कंटेंट होगा वो डेफिनेटली उससे अगर रिलेटेड नहीं होगा तो वो हमारे लिए प्रॉब्लम होगी, हमारी साइट रैंकिंग के अंदर नहीं आएगी। सो मेक श्योर कि आपको यूज़र इंटेंट का पता हो कि यूज़र इसके अगेंस्ट क्या सर्च कर रहा है। ख़ास तौर पे हमारे ये प्रॉब्लम आती है जब हम अमेज़न की website के ऊपर काम कर रहे होते हैं तो यूज़र जो है वो बाइंग सर्च कर रहा होता है, बाय करना, और हम उसके लिए कुछ और ही प्रोवाइड कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो है कंटेंट रैंक नहीं होता। सो, हमें ये चीज़ मेक श्योर करनी है कि यूज़र जो है अपना जो क्यूरी है उसकी हम फुलफिल कर सकें अपनी website के ऊपर। नेक्स्ट हमारा आ जाएगा कि हमने कंटेंट को जो है हमारा जो है आ, अपना, अगर हमारे पास फॉर एग्जांपल आपका जो है कैलकुलेटर ऐड नहीं है इसके अंदर, आपने पूरी पोस्ट डाल दी है तो आपकी वो साइट रैंकिंग के अंदर आ भी गई तो आपकी साइट उड़ जाएगी दोबारा। सो, तो आपने रिफाइन डिफाइन करना है अपनी जो है इंटेंट को, कीवर्ड की जो इंटेंट है उसको आप फुलफिल लाजमी करना है। उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट आ जाती है वो आ जाता है कि आपने कोशिश करनी है कि जितने भी रिलेटेड रेलिवेंट कीवर्ड हों वो आपने कवर करने हैं अपने कंटेंट के। हम वाटर इनटेक कैलकुलेटर की बात करते हैं तो मैं यहाँ देखता हूँ, मैंने जो लाइव जब सेटअप की थी तो हमने जो पेज को एनालाइज किया था, हमने टॉप पेज को एनालाइज किया था। तो इसके लिए चले मैं कोई और फ्री, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अब कोई भी पेड टूल ना यूज़ करूँ इसके अंदर, इसी वजह से मैंने कोई पेड प्लगइन भी नहीं यूज़ किया। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि फ्री जो चीज़ें हैं उनके अंदर से हम उसको ही यूटिलाइज़ करें। मैं अपने कीवर्ड को लेता हूँ वाटर इनटेक कैलकुलेटर, किसी फ्री website के ऊपर जाता हूँ, डी डबल I D dot, और ये फ्री website है, इसके ऊपर आप फ्री अकाउंट बना सकते हैं। और यहाँ कीवर्ड के अंदर आप आते हैं इंटेक कैलकुलेटर, इसको सर्च करते हैं। ओके, हमें ये बताता है कि कीवर्ड डिफ़िकल्टी ये जो मीडियम है, कॉस्ट पर क्लिक 0.7 है। ये देखिए हमें तमाम जो रिलेटेड रेलिवेंट कीवर्ड हैं वो यहाँ हमें प्रोवाइड कर देता है। कोशिश करें कि आपके ये कीवर्ड जो हैं, ये एल एस आई कीवर्ड जो हैं आपके कवर हों आपके कंटेंट के अंदर है या डाटा स्ट्रक्चर।
चेक करने के लिए आप Google की ऑफिशियल website के ऊपर भी जा सकते हैं। और एग्जांपल मैंने यहाँ किया है, वो मुझे दिखा रहा है कि यहाँ कोई एरर नहीं है, सिंपल है, कोई इसके अंदर इशू नहीं है। और इसके अंदर जो दूसरा है schema dot O R G, उसके अंदर भी ये चीज़ बता रहा है कि ये आपका कीवर्ड है, कीवर्ड में ये आपकी आईडी है, ये आपकी हेडलाइन है, ये डिस्क्रिप्शन है, blah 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 blah. So अगर आपको कोई चीज़ यहाँ फिशी नज़र आती है या आप नहीं उसमें करना चाहते तो आप उसको चेंज कर सकते हैं। उसके बाद कंटेंट गैप आ जाता है। कंटेंट गैप के ऊपर भी मेरी वीडियो मौजूद है आ, कि किस तरीके से कौन से कीवर्ड्स के ऊपर आपका कंपेटिटर रैंक है, आप नहीं रैंक, आप नहीं रैंक तो उन दोनों को आप कंपैरिजन कर सकते हैं। और जो कीवर्ड्स के ऊपर जो आपका है कंपेटिटर रैंक है, आप नहीं रैंक तो वो कीवर्ड और वो कंटेंट आप अपनी कंटेंट के अंदर डाल सकते हैं। ये भी पार्ट है आपकी जो है ऑन साइट, ऑन पेज या व्हाटएवर जो भी आप कहते हैं, ऑन पेज ही कहेंगे क्योंकि हम पेज को रैंक करना चाह रहे हैं। अच्छा, ऑन पेज और ऑन साइट में मैं थोड़ा सा बता दूं, ऑन साइट जो हम पूरी साइट के ऊपर चीज़ें इंप्लीमेंट करते हैं वो ऑन साइट होता है। जो हम एक स्पेसिफिक पेज को रैंक करने के लिए जो चीज़ें उसके ऊपर इंप्लीमेंट करते हैं वो हमारा ऑन पेज कहलाता है। उसके बाद आपका जो है होस्टिंग आ जाएगी। होस्टिंग अच्छी लें। होस्टिंग के बारे में भी अगर कहेंगे तो डिटेल के अंदर वीडियो मैं बना दूंगा, लेकिन अब मैं आपको क्यों आइडिया दूँ, होस्टिंग ऑलमोस्ट सबकी सेम ही है। आप उस बंदे से होस्टिंग लें, उस कंपनी से लें जो आपको सपोर्ट प्रोवाइड करती है। मैंने आपको पहले रिकमेंड किया कि मैं मैं लोकल यहीं से लेता हूँ, आ, आ, जो है ई होस्ट पी के है जो मैं उनसे लेता हूँ और मैं हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड हूँ। आप भी ले सकते हैं, आप इस website का स्पीड टेस्ट चेक कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है इसके अंदर और कभी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आई। ट्वेंटी फोर आवर ही तकरीबन हमें मिल जाती है, कोई छोटा मोटा इशू हो वो भी सॉल्व कर देते हैं। सी डी एन सेटअप करें, जो है आपका, मैंने क्लाउड फ्लेयर की ऊपर वीडियो मौजूद है, वो अपनी website के ऊपर लगाएं। उससे अगर कोई आपकी website के ऊपर अटैक करता है तो उससे भी आप सेफ रहेंगे। आपकी website का जो है डाटा अगर कोई देख रहा है कि आपने कौन कौन सी साइट्स बनाई हैं तो उससे भी सेफ रहेंगे। तो वो भी काफ़ी जो है प्ले करते हैं लोग, कहते हैं कि उसको यूज़ करें, बट डायरेक्टली कोई वो आपकी जो है रैंकिंग के अंदर कोई इतना फ़ायदा नहीं देता। Website की स्पीड के अंदर जब हम पेजेस की बात, इमेजेस की बात करते हैं तो इमेजेस को कंप्रेस करें, कोशिश करें पहले कि कम से कम इमेजेस यूज़ करें, और अगर करने भी हैं इमेजेस तो आप उसको कंप्रेस करके यूज़ कर सकते हैं। ऑनलाइन कंप्रेसर टूल्स, बहुत सारे टूल्स पड़े हैं, वहाँ से कंप्रेस करके लगाएं। मैं जो इन बिल्ट इन टूल हैं वर्डप्रेस की प्लगइन्स के, मैं वो रिकमेंड नहीं करता। आप पहले ही अपने इमेज को कंप्रेस करके फिर अपने ऊपर, अपनी वेबसाइट्स के ऊपर लगाएं।
हमारा जो है एक्सएमएल साइट मैप आ जाता है। ये साइट मैप आपके जो है ऑलरेडी प्लगइन्स के अंदर मौजूद होता है, तकरीबन हर प्लगइन के अंदर ही होता है। साइट मैप के अंदर आपने वो चीज़ को ऑन करना है जो आप Google में इंडेक्स करवाना चाहते हैं। अगर आप कैटेगरीज को इंडेक्स करवाना चाहते हैं देन कैटेगरीज को ऑन रखें। अगर कैटेगरीज को इंडेक्स नहीं करवाना चाहते हैं तो कैटेगरीज को आप ऑफ रखें। HTML site map आप क्रिएट करें। HTML site map जो है आपको काफ़ी हेल्प करता है आपकी साइट को क्विकली इंडेक्स करने के लिए। सिंपल आप यहाँ से इसको HTML site map को ऑन करें। अच्छा जी, शॉर्ट कोड करना है या पेज करना है, हम शॉर्ट कोड कर लेते हैं और उसके बाद हम न्यू के और पेज के ऊपर जाएंगे, ठीक है। और यहाँ से मैं कॉपी करूँगा हमारा जो टाइटल है और पेज, आपने पेज क्रिएट करना है। इसके अंदर मैं पेज के अंदर जाता हूँ, मैं साइट मैप करता हूँ और इसको मैं यहाँ से मैं इसका शॉर्ट कोड उठाता हूँ और यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, ठीक हो गया। और इसको पब्लिश कर देता हूँ, ठीक है। ये हमारा HTML का साइट मैप क्रिएट हो गया है। या हमारी सारी जितने भी पोस्ट हैं, जो भी चीज़ें हमारी इसके ऊपर आ गई। अच्छा, उसके बाद हम आ, पोस्ट पर आ जाते हैं। पोस्ट हमने इंडेक्स करनी है, page, stories, F N Q, जो जो चीज़ हमने इंडेक्स करनी है उसको हम ओपन कर लेते हैं। जो हमने नहीं इंडेक्स करनी है उसको हम ऑफ कर देते हैं। अच्छा, एक चीज़ आपने वो करनी है कि जो भी आपका साइट मैप है इसको आपने कॉपी करना। ये सबसे पहले जो Google क्रॉलर आता है जो आपकी जिस पेज को डिटेक्ट करता है वो है रोबोट डाटा एक्स। यहाँ से वो लेता है कि कौन से पेज को मैंने जाना है, किस पेज पे जाना है, किस पे नहीं जाना। तो यहाँ इस पेज को डालने का मकसद है इस पे एक्सएमएल साइट मैप को कि आपकी साइट को है जल्दी वो है index.
Broken links, broken images को भी आपको फिक्स करना है अगर आपकी बड़ी साइट है। सिंपल आप ऐड प्लगइन के अंदर जाएंगे, ब्रोकन लिंक्स लिखेंगे तो आपके पास प्लगइन आ जाएगी जिसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं और ये आपको नोटिफाई कर देगा कि ये जो है लिंक्स जो हैं ब्रोकन है। ब्रोकन जो इमेजेस हैं उनका भी सेम इसी तरीके से कि ये जो इमेजेस हैं वो फिक्स नहीं हुए।
तो आप इनको फिक्स कर लें। और उसके बाद मैं ऑडिट के ऊपर, टेक्निकल ऑडिट के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखी तो क्विकली उसको वॉच कर लीजिएगा कि वहाँ जो जो चीज़ें हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपका डुप्लीकेट मेटा टैग है, डुप्लीकेट मेटा डिस्क्रिप्शन है, आपका कोई ऑर्फन पेज है, वो हम एच आर एफ के अंदर देख लेते हैं अभी, ठीक है। और कोई ऐसा पेज है जो इसको आप इंडेक्स करवाना चाहते हैं, वो इंडेक्स नहीं है, और कोई ऐसा पेज है जिसको इंडेक्स करवाना चाहते हैं उसके ऊपर नो इंडेक्स का टैग है, और इस तरह की काफ़ी सारी जितनी भी ऑडिट्स के अंदर चीज़ें हैं वो हम उनको फिक्स करेंगे। ये सारी चीज़ें हमारी जो हैं इम्प्रूव करती हैं Google रैंकिंग के अंदर। रैंकिंग के अंदर इस तरीके से इम्प्रूव करती हैं कि ये इम्प्रूव करती हैं Google क्रॉलर को, क्रॉल को अच्छे तरीके से website को क्रॉल करे। जितने अच्छे तरीके से आपकी website क्रॉल होगी उतनी ही ज़्यादा आपकी अच्छी रैंकिंग। फिर अगर आपकी रैंकिंग स्टक है तो उसके अंदर आपका जो ई ए टी है वो काफ़ी मेन रोल प्ले कर रहा है इस टाइम रैंकिंग के अंदर। उसको आप किस तरीके से कवर कर सकते हैं, इसके ऊपर मैं वैसे तो के अंदर एक और वीडियो बनाना चाह रहा हूँ, लेकिन अभी बस दूसरे ही बड़े टॉपिक, बेसिक टॉपिक्स काफ़ी पड़े हैं और मैं देख रहा हूँ कि हमारी ऑडियंस है वो भी बेसिक के ऊपर स्टक है, तो इस वजह से इसके अंदर आप, हमने उस दिन मैंने आपको बताया इस लाइव वीडियो के अंदर कि ऑथर पेज बनाएंगे। अच्छा, खाली उस दिन हमने ऑथर पेज तो बना दिया, ऑथर पेज के साथ आप उसकी सोशल प्रोफाइल भी बनाएंगे ताकि थोड़ा और ऑथेंटिक लगे। और दूसरा आप अबाउट अस पेज बनाएंगे। फॉर एग्जांपल मैंने सिंपल अबाउट अस पेज बनाया और इसको मैं कर देता हूँ और इसको मैं सिंपल अपडेट कर देता हूँ। जितने आपके, जितने आपके सोशल प्रूफ होंगे, जितने आपकी जो सोशल जो है फॉर एग्जांपल लिंक्डइन हो गया आपका, आपका Facebook, Twitter, ये आप साथ लगाएंगे तो ये आपको हेल्प करेगा उन कैटेगरीज में साइट को रैंक करने के, करने के लिए जो वाई एम वाई एल और जो है आपका ई ए टी को इम्प्रूव करने के लिए। एंकर टैग स्ट्रेटजी मैं अलहदा बता चुका हूँ कि किस तरीके से हम कंपेटिटर की एंकर टैग स्ट्रेटजी को हम यूज़ करते हैं। उसके बाद साइट ऑडिट, ये भी एक फ्री टूल है एच आर एफ का। सिंपल आप अपने वेब मास्टर से कनेक्ट करते हैं तो इसके अंदर आपको बता देता है कि क्या क्या चीज़ें हैं। और अगर हम ऑल इश्यूज़ के ऊपर जाते हैं और इसको रिफ़्रेश करते हैं, ये ओल्ड क्रॉल पड़ा है, वैसे मैंने न्यू क्रॉल नहीं किया हुआ, और अच्छा, समटाइम ये बताता नो इंडेक्स पेज हैं, टू पेजेस हैं, मे बी मैंने उसको नो इंडेक्स लगाना है, ठीक है ना। पेज है नो आउटगोइंग, आउटगोइंग लिंक्स, तो हम इसको देखते हैं। ऑर्फन पेजेस, ये इसका कोई इंटरलिंक नहीं आ रहा है इसके ऊपर। सो ये सिंपल सिंपल चीज़ें हैं जो हम फिक्स कर सकते हैं। Title tag too long, title tag के ऊपर भी Google का अपडेट आ गया है अभी कि वो कंसीडर नहीं कर रहा, वो जो पहले 170 करेक्टर्स तक वो सिर्फ महदूद था, अब उसने उसकी लिमिट को जो है वो ख़त्म कर दिया है। अभी प्रॉपर जो है इंशाल्लाह थोड़े दिन तक सारी जो प्लगइन्स वगैरह हैं वो अपडेट हो जाएंगी, तो आपको चल जाएगा। लो वर्ड कंटेंट, यस ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर जो हमारा कंटेंट है वो कम है। तो ये हम पेजेस देखते हैं। अच्छा ये पेजेस हैं, अच्छा ये तो चलो आ, हमारा एक दो तीन चार, इसको मैं चारों को ओपन करता हूँ। सॉरी वो जो website थी वो और थी और ये website और है, मैं वो ओल्ड वाली मेल वाली को <clears throat> ओपन कर लिया है। ओके, तो इसके अंदर हम देखते हैं। हाँ जी, ओपन ग्राफ टैग्स इनकम्प्लीट है, टाइटल टैग टू लॉन्ग है, इसको मैंने छोड़ता। मेटा डिस्क्रिप्शन टैग मिसिंग एम्प्टी है, ये फाइन है मेरे लिए, कोई उसमें नहीं है। बकाया जो है तकरीबन हमारी सारी चीज़ें ठीक। अच्छा जी, इंटरलिंक अपॉर्चुनिटी ये मैं देख लेता हूँ अगर कुछ मेरे पास आया है, नहीं अभी कुछ भी नहीं आया। अच्छा अगर मैं न्यू क्रॉल के ऊपर क्लिक करता हूँ, ये I don't know कब का है, अभी देखते हैं ये हमारा कौन सी डेट का है। ये भी हो रहा है, इसको थोड़ा टाइम लगेगा, तो जब तक हम कोई और चीज़ डिस्कस कर लेते हैं। तो ये एक सिंपल सी जो है ऑडिट शीट है जिसके आपने जो आपकी जब तक ऑडिट कंप्लीट होता है मैं एक छोटी सी शीट आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। इस तरीके से आप अपनी एक शीट रेडी कर लें जिसके अंदर पहले आप देखें डोमेन प्लस होस्टिंग सेटअप हो गया है, येस हो गया है, और क्या आपने Google एनालिटिक्स सेटअप कर दिया है। मैंने आपको बताया कि Google जो टूल किट है उससे हो जाएगा, search कंसोल भी उससे हो जाएगा, और उसके बाद जो एस पी सेटअप अप टाइम मॉनिटरिंग, यानी आपकी जो website है वो डाउन तो नहीं हो रही। सिंपल आप बहुत सारी प्लगइन्स हैं जिसके अंदर वो आपको ईमेल करते हैं कि हमारा जो है आपकी साइट डाउन तो नहीं है, या आप आपकी होस्टिंग भी आपको बताती है। सेटअप कीवर्ड एंड रैंकिंग, जो आपने कीवर्ड के ऊपर काम करना है, जिसको आप, आप रैंक करना चाहते हैं, उनको सेटअप कर लिया है या नहीं कर लिया, आपका यूज़र एक्सपीरियंस है। उसके बाद परफॉर्मेंस आ जाती है, आपकी परफॉर्मेंस के अंदर क्या क्या चीज़ें करनी है, कौन कौन सी टास्क करनी है, टेक्निकल SEO आ जाता है, क्या क्या चीज़ें करनी है। ये सारी जो जो टास्क जैसे जैसे आप करते जाएंगे उसको यस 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 करते जाएं। फिर कंटेंट का आपके पास आ जाएगा, आ जाएगा, फिर on page SEO आ जाएगा, क्या आपने write for people not for search engine, check the target keyword, match the user intent and Have the target keyword on URL, title and heading. Use focus keyword in the first paragraph. Use a single H1 on each page. And uh, उसके बाद write a compelling meta description, use subheading for the content and uh, format style, link relevant and blah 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 blah, don't over optimize. ये सारे जो हमारे 80 के करीब फैक्टर्स हैं, 80 के करीब चीज़ें हैं, अगर ये सारी आप सेट कर लेते हैं तो गुड टू गो है। आपको पता चल जाएगा कि आपकी कौन सी चीज़ मिस है, कौन सी चीज़ आपकी रहती है। उसके बाद सिंपल अभी हमारा जो है ऑडिट अभी तक हमारा कंप्लीट नहीं हुआ, तो यहाँ आप सिंपल फ्री ऑडिट करके जो जो चीज़ें आपकी मिसिंग है या जो जो चीज़ें आप समझते हैं कि आपकी साइट के अंदर होने वाली हैं उसको आप फिक्स कर लें। और इसके ऊपर वैसे मेरी कंप्लीट वीडियो भी पड़ी है ऑडिट के ऊपर, टेक्निकल ऑडिट के ऊपर, उसको भी एक दफ़ा देख लीजिएगा अगर आपने वो नहीं देखी।
है कि किस तरीके से अपने टाइटल को इम्प्रूव कर सकते हैं, टाइटल को SEO फ्रेंडली बना सकते हैं, ब्ला ब्ला ब्ला। लेकिन वीडियो पहले ही बहुत लंबा हो चुका है, इसके अंदर कुछ और चीज़ें मैं ऐड कर देता हूँ शॉर्ट सी के कमेंट्स को अपने ऑफ कर लें और डेट जो डेट आर्काइव है उनको भी ऑफ रखें। स्लाइडर मैं रिकमेंड नहीं करता कि आप अपनी website पे यूज़ करें। फ़ॉन्ट साइज़ बहुत मैटर करता है कि आपने वो रखना है कि यूज़र इजीली रीडेबल हो। अगर आप अपनी साइट के अंदर वीडियो एम्बेड कर दें तो ये आपकी इंडेक्सिंग के अंदर भी हेल्प करता है, इसके ऊपर भी मेरी वीडियो मौजूद है और यूज़र को भी स्टे रखता है। सेम अगर वीडियो नहीं है तो ऑडियो एम्बेड कर सकते हैं। एफिलिएट लिंक्स को आपने नो फॉलो रखना है। अपनी जो कैटेगरी पेजेस है उनको आपने नहीं बोलना, उसको आपने क्या कहते हैं लिंक करते रहना है अपनी पोस्टों से या जो भी है। बहुत सारी साइट्स ऐसी होती हैं जिसके अंदर हम कैटेगरीज को रैंक करते हैं। फॉर एग्जांपल कोई सॉफ्टवेयर की साइट है, बेस्ट एंटीवायरस की हम कैटेगरी बना देते हैं एंटीवायरस की, और उसका हम टाइटल देते हैं बेस्ट एंटीवायरस फॉर 2023। तो हम उसको जैसे इंटरलिंकिंग करते जाएंगे तो वो उसके अंदर सारे एंटीवायरस जो है हम उसके अंदर जो पोस्ट करेंगे तो वो हमें हेल्प करेगा उस कैटेगरी को रैंक करने के लिए। सो सो ऑन चलती जाएंगी ये तो चीज़ें, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए अभी इतना ही काफ़ी है। वीडियो काफ़ी लंबी होगी, I think मेरी पहली का ये लंबी वीडियो है। सो मुझे फीडबैक लाजमी दीजिएगा, आप वीडियो पसंद आई है और इस तरह की लॉन्ग वीडियो मैं और बनाऊं और, और टॉपिक्स बता दीजिएगा, इंशाल्लाह उसको मैं कवर कर लूँगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।